दोस्तों हर साल सूरज अपनी गर्मी को बढ़ाता जा रहा है। यहां तक कि पहले की सर्दियों की मौसम में और आज की सर्दी की मौसम में कुछ हद तक गिरावट देखने को मिली है। आज हम इस बायू मंदल से जुड़ी कुछ चीजों को जानेंगे जो हमारे जीवन के ल पाई जाती है। और भी बहुत सारी गैसे पाई जाती हैं जो हमारे लिए जीने के लिए एक मौसम बनाती है। लेकिन कुछ सालों से मौसम में बहुत चेंजिंग देखने को मिली है। जिसने इंसानों का जीना हराम कर रखा है। जी हां मैं बात कर रहा हूं पिर्थिवी क जो दिन बादिन बढ़ती जा रही है सूरत से निकलती रोशनी जो आग के जैसे जमीन से टकरा रही है इस गर्मी को रोकने के लिए पिर्थवी एक ओजोन लेयर बनाती है वैसे तो बहुत सारी लेयर बनाती है पर ओजोन लेयर हमारे लिए बहुत ही जाता जरूरी होती है इ तब सूर्च से निकलती परा बैगनी किरणें औक्सीजन के परमाणू को तोड़ती हैं तब ये उक्सीजन परमाणू हमारी बायू मेंडल की ऐक्सीजन से जाकर मिल जाते हैं तब इस बॉंडिंग से ओ---- लेयर बनती है इस गैस का एक अडू उपर जाकर ओजोन लेयर के लाखों अडूओं को बरबाद कर देता है अगर AC फिरिज डियो हर साल इसी तरह से यूज होते रहे तो हर साल धर्ती का टेंपरेचर बढ़ता रहेगा और एक दिन भो आएगा जब इनसानों को इन सारी चीजों से दूर होना बढ़ेगा इसलिए इन सारी चीजों का यूज ज्यादा ना करें और धर्ती के मौसम को साफ रखें